नमस्कार, आप देख रहे हैं Janbhawna Times, आपके साथ मैं हूं अंकिता। आम आदमी पार्टी पीएम मोदी की डिग्री को लेकर लगातार हमलावर है। पिछले दिनों दिल्ली में पीएम मोदी विरोधी पोस्टर भी लगे थे, जिसे लेकर एफआईआर भी दर्ज कराई गई थी। कुछ लोग गिरफ्तार भी किए गए थे, जिसे दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल ने गलत बताया था। अब एक बार फिर से केजरीवाल ने पीएम मोदी की डिग्री पर सवाल उठाया है। शनिवार को दिल्ली में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान सीएम केजरीवाल ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर हमला बोला। उन्होंने कहा कि इस देश में पीएम पढ़े लिखे होने चाहिए, क्योंकि उनको दिन में कई फैसले लेने होते हैं, नहीं तो अफसर गुमराह कर सकते हैं। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री की शिक्षा को लेकर लोगों का संशय और बढ़ गया है। प्रधानमंत्री की डिग्री क्यों नहीं दिखाई जा रही है? पूरे देश के सामने ये प्रश्न है। इक्कीसवीं सदी के भारत के सामने ये सवाल है।
तो आज एक ही प्रश्न है मेरे सामने कि क्या 21वीं सदी के भारत के प्रधानमंत्री पढ़े लिखे होने चाहिए? Does India need an educated PM? आप अगर कोई कंपनी चलाते हैं और अपनी कंपनी के लिए कोई मैनेजर हायर करते हैं, तब भी उसमें लिखते हैं कि he should be MBA, qualification लिखते हैं। तो क्या देश को चलाने वाले सबसे बड़े मैनेजर पढ़े लिखे होने चाहिए या नहीं होने चाहिए?
सीएम केजरीवाल ने कहा कि गुजरात उच्च न्यायालय का आदेश आया है कि देश के लोग प्रधानमंत्री की शिक्षा के बारे में जानकारी नहीं ले सकते। इससे देश हैरान है। लोकतंत्र में जानकारी मांगने की आजादी होनी चाहिए। किसी का भी अनपढ़ होना कोई गुनाह या पाप नहीं है। देश में गरीबी की वजह से बहुत लोगों को शिक्षा नहीं मिल पाती। मैंने ये जानकारी क्यों मांगी? पचहत्तर सालों में देश उस तरह तरक्की नहीं कर पाया जैसे करनी थी। देश तेजी से तरक्की करना चाहता है।
प्रधानमंत्री जी के कुछ वीडियो हमने देखे, एक भाषण में वो कह रहे हैं कि मैं पढ़ा लिखा नहीं हूँ, मैं गांव के स्कूल गया था, उससे ज़्यादा मेरी कोई पढ़ाई नहीं हुई है। प्रधानमंत्री का पढ़ा लिखा होना क्यों ज़रूरी है? प्रधानमंत्री को एक ही दिनों में सैकड़ों फैसले लेने होते हैं, विज्ञान से संबंधित, अर्थव्यवस्था से संबंधित। अगर प्रधानमंत्री पढ़े लिखे नहीं होंगे तो ये अफसर आके, तरह तरह के किस्म किस्म के लोग आके उनको बहला के कहीं भी दस्तखत करवा के ले जाएंगे, कहीं भी कुछ भी पास करवा के ले जाएंगे। जैसे नोटबंदी हुआ, नोटबंदी से देश को बहुत खामियाजा भुगतना पड़ा। नोटबंदी से देश एक तरह से 10 साल पीछे चला गया। इतना ज्यादा नोटबंदी से पूरी देश की अर्थव्यवस्था को नुकसान हुआ। अगर देश के प्रधानमंत्री पढ़े लिखे होते तो कभी किसी हालत में नोटबंदी ना करते। जीएसटी लागू किया गया, जीएसटी बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट था, लेकिन जिस तरह से लागू किया गया इसने पूरी अर्थव्यवस्था का बेड़ा गर्क कर दिया। आज अगर पढ़े लिखे प्रधानमंत्री होते तो जीएसटी ठीक से देश के अंदर लागू होता।
किसानों के तीन काले कानून लागू किए गए। जिस तरह से वो कानून लाए गए, बिना लोगों से पूछे, बिना बातचीत किए, ये समझ में नहीं आता कि किसने जाके प्रधानमंत्री जी के कान भरे और उन्होंने वो कानून पास कर दिया। अंत पंत में एक साल के बाद वो तीनों कानून वापस लेने पड़े। तो इस तरह से कोई भी व्यक्ति जाके प्रधानमंत्री जी को बेवकूफ बना सकता है अगर प्रधानमंत्री जी पढ़े लिखे नहीं होंगे। पिछले कुछ वर्षों के अंदर साठ हजार स्कूल देश के अंदर बंद कर दिए गए। देश की आबादी एक तरफ बढ़ रही है, स्कूल तो बढ़ने चाहिए थे, लेकिन साठ हजार स्कूल बंद कर दिए गए। इसका मतलब देश में शिक्षा को तवज्जो नहीं दी जा रही जो तवज्जो दी जानी चाहिए। एक अनपढ़ देश कैसे तरक्की करेगा?
केजरीवाल ने पीएम मोदी पर हमला करते हुए कहा कि प्रधानमंत्री को एक ही दिन में सैकड़ों फैसले लेने होते हैं। अगर वो पढ़े नहीं होंगे तो अधिकारी उनसे कहीं भी दस्तखत करा देंगे। जैसे नोटबंदी हुई, जीएसटी लागू किया गया, इससे देश की इकोनॉमी की स्थिति खराब हुई। कृषि कानून भी ऐसे ही लाए गए। पिछले कुछ साल में साठ हजार स्कूल बंद कर दिए गए, यानी कि शिक्षा को महत्व नहीं दिया जा रहा है। तो अनपढ़ देश कैसे तरक्की करेगा? देश और दुनिया की तमाम खबरों को विस्तार से जानने के लिए जुड़े रहिए Janbhawna Times के साथ। नमस्कार।